तो हेलो गाइस मेरा यूटुब चैनल डॉक्टर एक्समिन में आपका फिर से बर सहोगत है ठीक है आज हम लोग एक नए टॉपिक करने वाले हैं ट्राइजमेरल नियुरालजिया लास्ट में इस वीडियो के लास्ट में में आपको एक जो पेसेंट है जो एक्चुली ट्राइजमेरल नियुरालजिया का पैसन कैसे सिंटम सो करता है ठीक है तो हम जानते हैं ट्राइजमेरल नियुरालजिया क्या होता है जो ट्राइजमेरल नियुरालजिया है यह वर्ड में इसकी मेनिंग सुपी हुई है ट्राइजमेरल जो है फिप्ट क्रेडियल नर्व है टार्थ करती है लिए एक प्रय। नराजिय सीम्टम में शाइन system सेंगें लोगों में से एक लाख लोगों में से मुस्किल से चार से लेकर के तीरा लोगों को या आफ़ेकल करता है थो ये से व्यक्ट सेन है खु है अब हम इस के जो ट्राइज्वरल नर्षान फिर्फट्लेन, इसके वर्ग के बार, आज करें कि यह दो है, जो है प्रकार के तरफ हैं तो जैसे कि सेंसेशन जितने भी प्रकार के सेंसेशन है एक ट्रॉट के उपर है कि त्राइब नर्फ इनकी ब्रांचेस और ये भी तक पहुंचाता है ठीक है तो यह था इसका वर्क अगर मैं बात करूँ इसका cause की ट्राइजमलर नुराल्जिया यह दिसीज है यह क्यों होती है कैसे होती है तो cause की बात मैं अगर करूँ तो 80 से लेके 90% केस में ट्राइजमलर नूराल्जिया का cause हो सिर्फ और सिफ कंप्रेशन है इसका compression उसकी surrounding structure के द्वारा हो रहा है surrounding structure में जैसे कि कोई भी artery या vein जो है ठीक है वो इसको compress कर रही है जिसकी वज़से irritation हो रहा है और यहां से sensation altered हो रहा है जिसकी वज़से हमको जो sign symptom मिलते हैं में वह आगे बताऊंगा तो यह इसका मोस्ट कॉमन कॉज है असी सनभ्य प्रतिसर ट्राइजमानल नियुरालजिया के केस में कारण होता है दूसरा कारण अगर मैं बात करूं किसी प्रकार के ब्रेड में कहीं तुमर फॉर्मेशन जो कि फिर से कम्प्रेशन कर रहा है ठीक है अगर और कास की बात करूं तो अपना तो उस फेट की कवरिंग का किसी भी कारण से डिस्ट्रक्शन हो जाना या फिर रिमुवल कहना चाहिए उस कवरिंग का जिसकी वज़ा से हमको नर्व रिलेटेट पेन होते हैं तो यह भी एक कारण है ठीक है ज्यादतर केस में कुछ केसे में ज्यादतर नहीं मल्टिपल इसक्लेरोसिस जो डिसीजर उसके साथ एसोसेट होता है ट्राइजमेरल नूरालजिया ठीक और अगर साइन इंड सिम्टम की बात करूं है इसमें तो फेशियल पेन होता है जिसके जो करेक्टर होगा सडल ओन सें एकडम से पेन आएगा बहुत इंटेनींटी हाई भी हो सकती लोग हो सकती इंटेंसिर पेन की ठीक IMD character वो सार्क होगा strutогa suiting होगा electric, समस्क्रूचैटिण उसके जैसे भी हो सब्धा है excruciating जिसके frequency है एक जिसकी फ्रीक्मेंसी, गगंटे तक की हो सकती है मतलब एक मिनटcourse चीक्रूचैकर ढरेकर फिर गया थिक है, यह ढोन फ्रेऄ द्री चार बार हो जाता है पर गयब हो जाता है फिर थोड़े जेल रहता है फिर जो कि ट्रिगर होता है हमारी activity से अब activity क्या हो सकती है जैसे कि हम जैसे मैं bolo— मेरे集 बोलने भी जु हैं उनका involvement है, तो इनकी activity से पहला कि अपक्रियमिलेастиक नर्व उसका compression हो रहा है तो इसकी वज़े से सिंप्टमस मिल रहा है जा से तो यह वज़े से शोको एक फ्रिक्वेंट परेंट के सेसेंस न आते हैं शारफ सूटिंग पेल पेल मंडेडर करेक्टरीन्व स्टान उसे यह भंगा जिसके फ्रिक्वेंसी एक मिनटीन ने करके एक दिन तक कि बना रहता है और लांग लास्किंग रहता है ठीक है अब आते हैं अगर इसके कि हम इसको कैसे क्लिनिकली एंड मतलब रेडियो लोजिकली अगर इसकी डाइग्नोसिस बनानी है हमको पता खरना कि ये सच में ट्राइवनल निरॉलजी है तो सबसे पहले चीज पेसेट जो है इसमें करेक्रिष्टिक फीचर क्या क्या सोगरेगा हमारे क्लिनिकल इग्जामेनेशन के टाइम पे पे पेसटन की हिस्ट्री लेंगे वो बोलेगा पेसट कि उसको अचानक से पेन स्टार्ट होता है पहली चीज ठीक है पेन थोड़े दिर क्लिए रहता है ठीक है या फिर बार बार रेपीट होता है फ्रिक्वेंटली पेन होता है ठीक है पेन जो होता है most of the cases में ट्राइजमर्ण निरॉल्जिया के लगए में टृफ्ट करता हैoben के शुआ हिंगुआर। निरॉल्जिया करें ऐसे होता है मतलब जो पेन होता है और करता है या फिर कोई भी अज़िए अच्टिविटी करता है तो उससे, पेन फोड़े कहा है यह ख Sou तो इसमें मैं बताऊं जो आर्ट्री होती है इसमें जो कॉमनले आर्ट्री जो होती है इसमें जो की इन्वाल होती है जो आर्ट्री का इंवाल्मेंट मिलेगा इसमें अगर कॉम्स काॉज है इस साथ वह जो होती है मेरी का involvement잖아요hausפ को अभाना जिसकी वेज़े लर्वेशेंट के सिन तो चाहिया रीट्मेंट में में मेंड़िसिन के थोज आते हैं तो मेडिसिंस में कार्बामेजिपाइन और अगजा कर्बामेजिपाइन होते हैं यह दो ग्रूप होते हैं रेरली लेकिन इसमें जो है रिलीफ जो होता है एकदम माइल्ड के इसमें ही रिलीफ मिल सकता है इसके परमानेंट ट्रीपमेंट के लिए या परमानेंट क्योर के लिए इसमें इसमें नियूरो सर्जरी होती है, ठीक है, तो नियूरो सर्जरी में क्या होता है, एक टेफलान मेस इंप्लांट करते है, टेफलान मेस इंप्लांट क्या होता है, टेफलान जो होता है, एक इस्पॉंज लाइक थींग होता है, ठीक है, इस्पॉंज लाइक थींग जो क क्या करते हैं उस में? इसपांज जैसे सबस्टेंस उता है जिसको जो ट्राइजमर्म ट्राइजमर्म ये वर्ल्टिब्रल आर्ट्री से तो हम क्या गरेंगे? खुआ नियुर्सर्जन यह करेगा कि टैफलॉन जो है टैफलॉन एक इसपांज लाइक थींग है उसको हम एससे बीच में जहां से कमप्रेशन हो रहा वहां पर इंप्लांट कर देंगे है तो जो इसका कमप्रीशन है नर्व का जो नहीं हो टीक है तो टेफलान में जो प्लाक इंप्लांट में सब्सक्राइब तो इसके भी अपने कुछ साइड एफेक्ट होते है तो ये था ट्रैजमल नीवरालजया के ओपर ये विडियो अगर आपको और भी कोई इंफर्मेटिव विडियो चाहिए रिलेटेड हेल्थ तो आप मेर को कमेंट करें बिल्कुल उस पे एक वीडियो बनाऊंगा अभी मैं आपको पेश्ट से मिलाता हूँ जो सफर करवा है ठीक है तो यह हमारे पास पेश्ट है ट्राइजमाल नेउरालजिया का केस है इनका मैंने जो इनकी क्लिनीकल एक्जामेनेशन के समय जो हिस्ट्री लिया तो वही हिस्ट्री मैं फिर से लोगा तो ये अंकल हमको बताएंगे कि इनको किस प्रकार का थो ठीक है तो अंकल ये बताओ आपको किस साइट पेन होता है पहले ये बताओ तो उनको left side का है Trigional Neuralgia है ठीक है तो पेन में क्या क्या होता था अंकल आपको मैंने जैसे बताया था कि Trigional Neuralgia के case में mostly जो involvement होता है Mandibular Reason का होता है इस Reason का है ना जो Mandibular Nerve का सप्लाय होता है यहां तक क्यों होता है Second Nerve जो होती है Maxill Carry यहां तक होता है ठीक है झाल झाल